नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे प्री बीएसटीसी और ptet exam 2020 के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चंस के बारे में। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखें और अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो वीडियो को स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel को Subscribe नहीं किया है तो इसे Subscribe जरूर करें और पास में बने हुए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने। सुलभ इंटरनेशनल के सहयोग से राजस्थान में स्वच्छता की अलख जगाने वाली किस महिला को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? तो मित्रों 2020 में सम्मानित किया गया पद्मश्री से, उनका नाम है श्री उषा चौमार। याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। राजस्थान में स्वच्छता की अलख जगाने वाली महिला श्री उषा चौमार को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, स्वामी केशवानंद राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? स्वामी केशवानंद राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय बीकानेर में स्थित है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के वर्तमान में उद्योग व राजकीय उपक्रम मंत्री कौन है? तो प्रेजेंट टाइम में बात करें राजस्थान के उद्योग व राजकीय उपक्रम मंत्री, वो है मित्रों परसादी लाल मीणा। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दाडिमपुर विजय का संबंध किस शासक से है? दाडिमपुर विजय का संबंध किस शासक से है? तो मित्रों रायमल से संबंधित है दाडिमपुर विजय, इसका ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति अधिकतम कितनी बार एक राज्य का मुख्यमंत्री बन सकता है? एक व्यक्ति अधिकतम कितनी बार एक राज्य का मुख्यमंत्री बन सकता है? तो मित्रों इसकी कोई सीमा नहीं है, याद रखना, इसका ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जिला प्रशासन का प्रमुख कौन होता है? बताइए मित्रों, जिला प्रशासन का प्रमुख कौन होता है? तो याद रखना जिलाधीश जिला प्रशासन का प्रमुख होता है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, अजमेर में तारागढ़ दुर्ग में किसकी दरगाह स्थित है? तारागढ़ दुर्ग मित्रों राजस्थान में दो है, एक तो बूंदी में स्थित है और दूसरा अजमेर में। ये जो अजमेर का तारागढ़ दुर्ग है इसमें मीरन सैयद साहिब की दरगाह स्थित है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के रत्नाराम के उपनाम से कौन विख्यात है?
राजस्थान के रत्ना नाम के नाम से विख्यात है मित्रों हिमताराम बाम्बू। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है, राजस्थान के रत्नाराम। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस दुर्ग को अरावली का अरमान तथा राजस्थान का जिब्राल्टर कहा जाता है? तो मित्रों तारागढ़ दुर्ग जो कि अजमेर में स्थित है, इसे अरावली का अरमान तथा राजस्थान का जिब्राल्टर कहा जाता है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, वृक्षों को काटने से बचाने के लिए खेजड़ली गांव में अमृता देवी बिश्नोई के नेतृत्व में कितने लोगों ने अपने प्राणों का बलिदान दे दिया था? बताइए मित्रों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। खेजड़ली गांव जो कि जोधपुर में स्थित है, यहाँ पर मित्रों अमृता देवी बिश्नोई के नेतृत्व में तीन सौ तिरसठ लोगों ने अपने प्राणों का बलिदान दिया था। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। किस वृक्ष को बचाने के लिए? खेजड़ी वृक्ष को बचाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, कौन सा पशु मेला नागौर में आयोजित नहीं किया जाता है? बताइए मित्रों, इनमें से कौन सा पशु मेला है जो नागौर में आयोजित नहीं किया जाता है? तो मित्रों इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है, जसवंत पशु मेला ये नागौर में आयोजित नहीं किया जाता है। ये जो जसवंत पशु मेला ये आयोजित होता है भरतपुर में, तो ये आपको ध्यान रखना है। बाकी बात करें तेजाजी पशु मेला, बलदेव पशु मेला, रामदेव पशु मेला, इनका आयोजन कहाँ पर होता है? नागौर में। और सर्वाधिक पशु मेलों का जो आयोजन होता है वो नागौर में ही किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में चूलिया जलप्रपात किस नदी पर है? तो मित्रों चूलिया जलप्रपात है यह राजस्थान में चंबल नदी पर निर्मित है। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कागा की छतरियों का संबंध किस जिले से है? कागा की जो छतरियां मित्रों ये स्थित है जोधपुर में। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, चूलिया जलप्रपात की ऊंचाई कितनी है? चूलिया जलप्रपात जो कि चंबल नदी पर निर्मित है, इसकी ऊंचाई है 18 मीटर। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, तो आपको ये ध्यान रखना है। मित्रों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी ज़्यादा से ज़्यादा फायदा मिल सके। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के तकनीकी शिक्षा राज्य मंत्री कौन है? तो मित्रों प्रेजेंट टाइम में राजस्थान के तकनीकी शिक्षा राज्य मंत्री है डॉक्टर सुभाष गर्ग। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, आठ खंभों की छतरी का संबंध किससे है जो कि बारडोली में स्थित है?
तो बाडोली में जो छतरी स्थित है आठ खंभों की, इसका संबंध है महाराणा प्रताप से। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जवाहर सागर बांध और कोटा बैराज बांध किस जिले में बने हुए हैं? तो मित्रों जवाहर सागर बांध और कोटा बैराज बांध ये कोटा जिले में बने हुए हैं। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजसमंद झील में किस लोक देवी का मंदिर स्थित है? बताइए मित्रों, ऑप्शन आपके सामने घेवर माता, आवड़ माता, जीण माता, तनोट माता। तो मित्रों राजसमंद झील में घेवर माता का मंदिर बना हुआ है, इसका ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ का खजुराहो किस मंदिर को कहते हैं? मेवाड़ का खजुराहो कहते हैं मित्रों अंबिका देवी मंदिर को, जो कि उदयपुर में स्थित है। इसका सी ऑप्शन राइट है। और मित्रों राजस्थान का खजुराहो कहते हैं किराडू मंदिर, जो कि बाड़मेर में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी है। एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी कहाँ स्थित है? बीकानेर में। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। यह क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और ये क्वेश्चन प्री बीएसटीसी एग्जाम में भी पूछा गया है, तो याद रखना एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी बीकानेर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान स्टेट टेनरीज लिमिटेड कहाँ स्थित है? तो मित्रों राजस्थान स्टेट टेनरीज लिमिटेड टोंक में स्थित है, इसका सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, खान एवं भूविज्ञान निदेशालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बताइए मित्रों, खान एवं भूविज्ञान निदेशालय का जो मुख्यालय है वो स्थित है जयपुर में। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, नाहरगढ़ के किले का निर्माण किसने करवाया था? बताइए मित्रों, नाहरगढ़ का जो किला है मित्रों ये कहाँ स्थित है? जयपुर में, और इसका निर्माण करवाया था सवाई जयसिंह ने। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, सिवाना दुर्ग जो कि बाड़मेर में स्थित है, इसका निर्माण किसने करवाया था? सिवाना दुर्ग इसका निर्माण करवाया था वीर नारायण पंवार ने। वीर नारायण पंवार ने। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के प्रथम आम चुनाव कब संपन्न हुए? राजस्थान के जो प्रथम आम चुनाव है ये संपन्न हुए थे उन्नीस सौ बावन में। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया तो आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय रणथंभौर का शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय रणथंभौर का शासक था मित्रों हमीरदेव चौहान। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, नृत्य की कथक शैली का आदिम घराना है। नृत्य की जो कथक शैली है मित्रों, इसका जो आदिम घराना है वो है जयपुर घराना। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मेवाती घराना को स्थापित किसने किया था? बताइए मित्रों, मेवाती घराना इसको स्थापित किसने किया था? तो याद रखना उस्ताद नजीर खान ने स्थापित किया था। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, कतरियासर किस संत की जन्मस्थली के रूप में जाना जाता है? कतरियासर किस संत की जन्मस्थली के रूप में जाना जाता है? तो जसनाथ जी की जन्मस्थली के रूप में जाना जाता है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, राजिया रा सोरठा नामक ग्रंथ के रचयिता है। राजिया रा सोरठा नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है मित्रों? कृपाराम खिड़िया। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री राजश्री योजना का नोडल विभाग कौन सा है? बताइए मित्रों, मुख्यमंत्री राजश्री योजना है, इसका नोडल विभाग है मित्रों महिला एवं बाल विकास विभाग। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। मित्रों सभी के सभी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लाइक जरूर करें। अगला क्वेश्चन है, किस लोकदेवी की खंडित रूप में पूजा की जाती है? बताइए मित्रों, किस लोकदेवी की खंडित रूप में पूजा की जाती है? बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखना शीतला माता की पूजा खंडित रूप में की जाती है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, वह झील जिस पर स्थित नौ चौकी की पाल पर मेवाड़ का इतिहास संस्कृत भाषा में लिखा है। वह झील जिस पर स्थित नौ चौकी की पाल पर मेवाड़ का इतिहास संस्कृत भाषा में लिखा है, उस झील का नाम है राजसमंद झील। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, सालासर का मंदिर किसका है? बताइए मित्रों, सालासर का जो मंदिर चूरू में स्थित है ये किसको समर्पित है? तो मित्रों ये बालाजी या हनुमान जी को, इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, खंगारोत शासकों की कुलदेवी है। खंगारोत शासकों की कुलदेवी याद रखना ज्वाला माता, इसका ऑप्शन ए राइट है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, तो ध्यान रखना खंगारोत शासकों की कुलदेवी ज्वाला माता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के सभी देवी देवताओं में सबसे लंबा लोकगीत किसका माना जाता है? ध्यान देना मित्रों, देवी देवताओं में सबसे लंबा लोकगीत माना जाता है जीण माता का। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। जीण माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? रेवासा गांव सीकर में स्थित है। और मित्रों ओनली फॉर देवताओं की बात करें तो सबसे लंबा गीत है बाबा रामदेव जी का, ये आपको ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है, राज्य के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? बताइए मित्रों, राज्य के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त, तो याद रखना श्री एम डी कोरानी थे। इसका सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, पद्म भूषण से सम्मानित प्रथम महिला का क्या नाम है? पद्म भूषण से सम्मानित जो प्रथम महिला है मित्रों राजस्थान की, वो है श्रीमती रत्ना शास्त्री। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कुएं एवं नलकूपों से सिंचाई करने की दृष्टि से सबसे प्रमुख जिला है। कुएं एवं नलकूपों से सिंचाई करने की दृष्टि से सबसे प्रमुख जिला है मित्रों जयपुर। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? तालाबों से जो सर्वाधिक सिंचाई होती है मित्रों वो होती है भीलवाड़ा जिले में। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, नहरों से सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? तो मित्रों नहरों से सर्वाधिक सिंचाई होती है श्री गंगानगर जिले में। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। आपको तीन फैक्ट बताए मित्रों जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। कुएं एवं नलकूप के माध्यम से सर्वाधिक सिंचाई होती है जयपुर जिले में, ये याद रखना। कुएं एवं नलकूप के माध्यम से जयपुर जिले में, और नहरों के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई होती है श्री गंगानगर जिले में, और तालाबों के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई होती है भीलवाड़ा जिले में। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, अमर सिंह कल्पद्रुम नामक कृति लिखी। तो मित्रों अमर सिंह कल्पद्रुम नामक कृति लिखी थी पुंडरीक रत्नाकर ने। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। तिरालीसवां क्वेश्चन है, खुमान रासो किसकी रचना है? तो मित्रों खुमान रासो ये रचना है दलपत विजय की, इसकी इसका ऑप्शन ए राइट है। अगला क्वेश्चन है, गाडुलो शब्द से तात्पर्य है। बताइए मित्रों गाडुलो शब्द से क्या तात्पर्य है? तो मित्रों इसका सी ऑप्शन राइट है, तीन पहियों का बच्चों का खिलौना जिससे वह चलना सीखता है उसे गाडुलो कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, बडेर का संबंध किस लोकदेवी से है? बडेर का संबंध किस लोकदेवी से है? तो मित्रों आई माता से संबंधित है, इसका ऑप्शन ए राइट है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे।
राजस्थान राज्य लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। तो याद रखना सर एस के घोष राजस्थान राज्य लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। और आरपीएससी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? आरपीएससी का जो मुख्यालय है वो स्थित है अजमेर में। और इसके जो प्रथम अध्यक्ष थे सर एस के घोष, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित है। तो मित्रों भारत में महिलाओं के लिए जो स्थान आरक्षित है वो है पंचायती राज संस्थाओं में। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, 1428 ईस्वी का श्रृंगी ऋषि शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ? तो मित्रों ये जो 1428 ईस्वी का श्रृंगी ऋषि शिलालेख है यह प्राप्त हुआ था एकलिंग जी के पास उदयपुर से। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए आज का अंतिम क्वेश्चन है, राजस्थान में किस पुरातात्विक स्थल से प्राप्त मुद्रा पर यूनानी देवता अपोलो का अंकन है? बताइए मित्रों, राजस्थान में किस पुरातात्विक स्थल से प्राप्त मुद्रा पर यूनानी देवता अपोलो का अंकन है? तो मित्रों ये प्राप्त हुई है आठ सभ्यता स्थल से, इसका डी ऑप्शन राइट है। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और इन 50 क्वेश्चंस में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं यह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यहाँ पर आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा और राजस्थान सामान्य ज्ञान से संबंधित आपकी कैसी तैयारी चल रही है वो भी आपको पता चल जाएगा। और मित्रों आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, और मेरे साथ जुड़ने के लिए इंस्टाग्राम आईडी के माध्यम से भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सी नदी जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। तो मित्रों कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी है माही नदी। इसका डी ऑप्शन राइट था और आप सभी ने इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया। आपको पुनः कहता हूँ क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करो। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। आज का क्वेश्चन है, जयपुर के कथक घराने के प्रवर्तक कौन है? ऑप्शन आपके सामने है भानुजी महाराज, उस्ताद नजीर खां, विद्याधर भट्टाचार्य, उस्ताद बख्श। तो इस क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।